देश में C.A. का मुद्दा फिलहाल सांथ होता नहीं दिखाई दे रहा है नेदिली में आज वेलफेर पार्टी ओफ इंडिया के समेथ कई संगठनों ने एक विरोद मार्च का आवान किया था जिसमें C.A. और N.R.C. का विरोद किया जरा है इसमें देश के कई हिस्से से मु महिलाएं भी सामिल होने आई हैं यहां बे प्रदर्शनकारी और विरोद मार्च में सामिल महिलाओं का साफ तोर पर कहना है कि सरकार भले ही कह रही है कि वो C.A. से स्थानिये मुसल्मानों को कोई दिक्कत नहीं ला रही है लेकिन इस समय देखा जाए तो सरकार उनके दिखानिक है यह कानून इसे सरकार को वापस लेना चाहिए पूरे मुलक में पूरे देश में विरोध प्रदरिशन हो रहे हैं आसाम से लेकर गुजरात तक के और बंगाल से लेकर केरला तक के आवाज ने उठ रही है पबलिक मुत बालबा कर रही है सरकार अगर सुनने र आ रहे हैं इसका मतलब यह कि हम लाएंगे दूसरी बात यह कि एन पी आर जो है वो फस्टेज है एन आर सी की वेलफेर पाड़ी तरफ से ही यह यह जब एड़िस्टेंट जितनी दिल्ली के लाके महां से आये हैं और कुछ लोग रेप्रेजेंटरिक तौर पे हर स्टेट से आ जालों चाहिए शाहीन बाग के शकल में इस वफ में असी मुकामात पर देश में एटी इस पर लेडिस बैठी हुए दरनों में और इसके लावा लाखों की तादाद में लोगों ने हर बड़े बड़े शहर में दरने दिये हैं तो सरकार को सुनना चाहिए हम लोग यहां प कानून जो गलत तरीके से इसको लाया गया है इस कानून को यह चाहते हैं इसको हटा दिया जाए हमारे सीदी सी मागिए यह देखिए कहने में और करने में बहुत फर कि अगर ऐसा नहीं होता ना तो इतने लोग यहां पर आज एक खट्टा नहीं होते यह गलत है और हम यह लोग नहीं ला रहे हैं विश्वास दिलाएं हम यह चाहते हैं इतनी दूर हम यहां पर इसलिए आए ताके यह प्रोटेस्ट खतम भी किया चाह सके यहां पर कम से कम 50 के करीब राजिस्थान से आई हैं कम से कम 25 लेडिस आई हैं करीब हम लोग आज सम्विधान बचाओ नाग रहे हैं हम लोग चाहते हैं कि यह जो सी ए ए ए एन रसी का काला खानून है इसको वापस लिया जाए और देश के जो सम्विधान की जो आत्मा है उस पर वार ना किया जाए जो बापू का देश है जो अमबेदकर जी का देश है उसको बरकरार रखा जाए इसमें वेलफेर पार्टी आफ इंडिया है और बहुत सारे लोग शामिल हां कुछ जामिया के भी चात्र हैं देखिए ओ क्रोनोलोजी जो है समझा रहे हैं वो समझ में आ रहा है नारसी की जगे पर एंप्यार ला रहे हैं न तो इस पर खुलकर बात होनी चाहिए और यह लव लेटर लिखने से मामला जो है शानत नहीं होगा जब तक यह वापस नहीं होगा हम रहे हैं कि अब रहे हैं कि अब दिक्त कि दिकत नहीं है आपके इसमें तो नागिकतन उन दर्मों को दे जा रही है छोड़ के मुसल्मानों को जो आपके विश्वास होता ही निया सरकार के प्रक्याव में कोई सबूत दे क्या हमें विश्वास हो जाए उसके सबूत माइना चाहते हम क्या हम और इस सरकार पहले वहाद को पूरा करें तब उस बात को हम विश्वास करेंगे हम लोग जो काला खानून आया हुआ है इसका विरोध कर रहे हैं ये सी एए एन रसी और एन पियार जो तीनों है हम लोग इसको जो है तीन बुलेट मानते हैं जिस से जो है हमारे देश को खत्रा है इस तरीके खत्रा है इस देश को बाटा जा रहा है मजभब के नाम से बाटा जा रहा है तो हमारे संविदान के खिलाफ है तो हम लोग हमारे संविदान को बचाने के लिए इस देश को बचाने के लिए रास्तों यहां के मुसल्मानों को डरने की ज़रूरत ने कह रहे हैं लेकिन यहां पे जो का खानून लाया गया है इसमें साफ नजर आ रहा है कि इसमें कम्यूनिटी को निकाला जा चुका है तो आप छोटा से असाम का एनर्सी ले लिजिए तीन करोड के आबादी वाला तो वहां मुनिस लाक लोग बाहर आ चुके हैं तो उनके जो है इससे कोई भी अभी तक भी कोई उनके लिए सुविधान नहीं हुए सुविधा की नहीं जा चुकी है तो इसी वज़ा से हम भी यही करते हैं यहां पे हमारा 1.30 क्रोड का अबादी है आप पुरी देश में यह चीज़ करना चाह रहें तो हम लोग बोले क्रोड साफ लोग जो आएंगे उनकी क्या सेक्यूरिटी देंगे आप उनको कहां पे करेंगे हम लोगों को आपकी बातों पर विश्वास क्यों नहीं हो रहा है होना हम यह चाहिए ताकि सरकार की बातों का हम विश्वास करें बैठें हमारी बात सुनें हमसे बात करें हमारी जो मामलात हैं उसको सुलचाएं हम वही चाहते हैं सरकार से बैठें बात करें कुछ हल निकालें जो सबके सबके पर में हरें सबके हक में हो इस देश के हक में हो हम N तो कि लिए दिख़ा रही हैं और एक महीन होने वाला है रात दिन घरों को छोड़के बैठे बैठे वे हैं धूप में बारिश में हमें सरकार देख ले रही हम अपने घरों से फाल्तू नहीं वह ओड़ती ही निकलती ही नहीं थी कभी वह आस अब बैठी है वो क्या वजह है उनके दिल को दुखाया गया है, वो घर जो नहोंने 20-20 साल मेहनत करके गरीबों ने अपने घर बनाए हैं, उन्हें चीनने की कोशिच कर रही है सरकार, लेकिन इंशालला हम ऐसा होने नहीं देंगे। अगर दिक्कत नहीं होती, तो हम यहां जमा क्यों होता है, हम यहीं के रहने वाले यहीं पेदा हुए हमारे बापदादा यहीं पेदा हुआ है, हमारे पस्तबूत है, विश्वास नहीं पा रहा है, यह सरकार की तरफ से कोई नहीं समझा पाया, विश्वास नहीं नहीं पाया सरकार जो बता रही वो खलत बता रही बिल्कुल खलत है उसकी हकीकत कुछ और सरकार तो सरफ ये कह रही हम जह मानने ता दे रहे मानने ता ले नहीं रहे लेकिन ये बिल्कुल खलत है कर रहे हैं और जो पुलिस ने परी वर्वा करी है यह हमारे लोगों को मारा है और यूपी में जो मारा है हमारे लोगों पकड़ पकल लेकर गये जेल में डाला है उनको यहां पर मार्च कर रहे हैं करते कुछ हो रहे हैं और फिर एक तो आदमी एक बादशा देखे एक जबान का पावर्फुल होना चाहिए उसके जबान का कोई अतबार ही नहीं है कभी वो किदर ही मोड़ देता है तो कैसे अतबार करें हम क्या लग रहा है विश्वात में आप लोको नहीं लिया जा रहा है जी नहीं हमें विश्वात में नहीं लिया जा रहा है और हमें बिलकुल भी इग्नोर करा जा रहा है जो हिंदो मुस्लिम करा जा रहा है हम उसके खिलाफ मार्श निकाल रहे हैं यहाँ पर हमारी यह है कि हम यहीं पर पैदा हुए और यहीं के रहने वाले हैं यह हमें पुल्प करने की जरूरत नहीं है क्या लगता है कि सरकार को क्या रही है कि सीडियों नहीं प्रॉब्लम नहीं है वह ठीक है लेकिन हमें हमें एक मांडेता भी नहीं दी जा रही है हमें एक पॉइंट भी नहीं पकड़ा लिया जा रहा है कि हम यहां पर है हमारी प्रॉफ पूर नहीं हो पारा है उपने पाएएएट के अविशुष में लेगा रही हैं इसी के अगेंस हमारी प्र भीन परफके सा बासा क के हम प्रूपमिन्ट हम पर बिलीव कर साके हमीश अभर गया है। वाई के उनको अंदर कर रही है और उस पर कोई सुनवाई नहीं हो रही हमारा में मुद्द यह है कि उन लोगों पर सुनवाई हो और यह प्रोटेस्ट तब तक जारी रहेगा जब तक यह NPR NRC वगारा वापस नहीं हो जाते हैं तो इनकी बातों पर विश्वास कर रहा नहीं को खाई गए बिल्कों लिए तो हम अपने constitution को बचाने के लिए निकले और हम तब तक यह जारी रखेंगे दब तक हमारा constitution से वैसे ही नहीं रहेगा जैसे गांदी जी नहीं हमें दिया तो सुरक्षा की दृष्टी से बड़ी संक्या में पुलिस पोर सेनाक की गए है दंको बताए साथ तोर पे उनको कशक्त नहीं है तो इस तरीके के वीडियोथ elsment नहीं करने पढ passageे लेकिन उनका कहना है सरकार हमें विश्वास में ले पा रही है और हमें लग रहा है कि सरकार हमारा सब कुछंटकौन की कोशिक्व कर रहे हैं यह वज़य कि हमको सदकों पर तरकर विरोट प्रजर्शन करना पड़ रहा है नहीं दिल्ली से सौरफ सिर्वास्ता हो एनमेफ न्यूज